Nishkarsh. यह कलिकाल मलायतन, मन करि देख विचार। श्री रघुनाथ नाम तजी, नाहिन आन आधार। अर्थात, रे मन, विचार करके देख, यह कलिकाल पापों का घर है। इस समय परमात्मा के नाम को छोड़ दूसरा कोई आधार नहीं है। नाम की प्राप्ति न होने के कारण ही जीव काल का शिकार बना रहता है और अपने अज्ञानवश प्रभु के नाम रूपी अमृत को छोड़कर विषय रूपी विष का सेवन करता रहता है। तुलसीदास जी कहते हैं कि ऐसे मनुष्य का जीवन सूकर कुकर जैसा ही निष्फल है। ऐसा मनुष्य व्यर्थ ही जीवन लेकर अपनी माता के दुख का कारण बनता है। कठिन काल कराल सिर पर करी अचानक घात रे, नाम बिन जम दंड त्रासन कोई न देहै हाथ रे। तुलसीदास हरि नाम सुधा तजी, सठ हटी पियत विषय विष मांगी। सूकर स्वान श्रृगाल सरिस जन, जनमत जगत जननी दुख लागी। मनुष्य का जीवन सार्थक तभी हो सकता है जब वह अपने को नाम के अभ्यास में लगा दे। इस साधना में लगकर फिर उसे किसी दूसरे अच्छे या बुरे मार्ग के विषय में विचार करने की जरूरत नहीं है। एकमात्र नाम के अभ्यास के द्वारा ही उसके स्वार्थ और परमार्थ दोनों की सिद्धि हो जाती है। तुलसीदास जी स्पष्ट शब्दों में कहते हैं कि यह प्रभु का नाम ही मुझ जैसे दीनहीन के लिए सभी इच्छाओं को पूरा करने वाला कल्प वृक्ष तथा कामधेनु है। यह मेरे जीवन का सर्वस्व है। राम नाम मातु पितु स्वामी समरथ हितु, आस राम नाम की भरोसो राम नाम को, प्रेम राम नाम ही सो नेम राम नाम ही को, जानौ ना मरम पद दाहिनो ना बाम को, स्वार्थ सकल परमारथ को राम नाम, राम नाम हीन तुलसी ना काहू काम को। राम की सपत सरबस मेरे राम नाम, काम धेनु काम तरु मुँह से छीन छाम को। पहले कहा जा चुका है कि मानस में अनेक स्थानों पर नाम या राम नाम से तुलसी जी का तात्पर्य परम पिता परमात्मा के नाम से है। जहां राम नाम का भरोसा या राम नाम की भक्ति आदि शब्द आए हैं, वहां तुलसीदास जी का भाव परमात्मा के उस नाम की भक्ति से है जो नाम लिखने, पढ़ने और बोलने में नहीं आ सकता, क्योंकि यह हर भाषा की वर्णमाला की पहुंच से परे है। इसी को संतों ने धुनात्मक नाम कहा है, जो किसी पूर्ण गुरु के शिष्य के अंतर में प्रकट होता है। यह नाम ही प्रभु भक्त का माता, पिता, समर्थ स्वामी और सच्चा हितैषी है।
पहले कहे पद में तुलसीदास जी इसी राम नाम के प्रति अपने अंदर भक्ति पैदा करने की प्रेरणा देते हुए अभ्यासी को समझाते हैं कि राम नाम अर्थात प्रभु के नाम से ही प्रेम करना चाहिए और इसका नियम पूर्वक अभ्यास करना चाहिए, अर्थात और कहीं मार्गदर्शन की तलाश नहीं करनी चाहिए। अभ्यासी को अपना लक्ष्य केवल नाम के अभ्यास की ओर ही रखना चाहिए। इस नाम की ही साधना पर जोर देते हुए तुलसीदास जी समझाते हैं कि इस विकराल संसार सागर को पार करने के लिए राम नाम या परमात्मा का नाम ही एकमात्र जहाज है। अपने विचार को पूरी दृढ़ता और विश्वास के साथ प्रकट करते हुए वह कहते हैं कि मुझे अपने गुरु का बताया हुआ प्रभु भजन अर्थात Nam Bhakti का ही मार्ग पसंद है और यही मेरे लिए सबसे उत्तम राजमार्ग है। मैं किसी और मत मतांतर के झगड़े में नहीं पड़ता। जिनको इसमें विश्वास नहीं है वे भले ही जन्म मरण के चक्र में पच पच मरते रहें, पर भव सागर के पार जाने वालों के लिए नाम का जहाज लगा हुआ है। जो भी पार जाना चाहे इस पर चढ़कर पार हो जाए। बहुमत मुनि बहु पंथ पुराननी, जहां तहां झगरो सो। गुरु कह्यो राम भजन नीको, मोहि लगत राज डगरो सो। तुलसी बिनु परतीति प्रीति, फिर फिर पचे मरे मरो सो। राम नाम बोहित भवसागर, चाहे तरन तरो सो।